Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपको बताऊंगी Glowing Skin पाने के लिए कुछ आसान से घरेलू उपाय और Tips. पहला उपाय है पटैटो यानी आलू। कच्चे आलू का रस आप रोज़ अपने चेहरे पर 15 से 20 मिनट के लिए लगाएं। 15 से 20 मिनट में ये अच्छे से सूख जाएगा, फिर आप अपने फेस को ठंडे पानी से धो दीजिए। दोस्तों, आलू हमारी स्किन के लिए एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है, सन टैन को दूर करता है, त्वचा के दाग धब्बे और पिगमेंटेशंस को दूर करता है और त्वचा की नमी को बनाए रखता है और उसे ब्राइट एंड रेडिएंट लुक देता है। दूसरी जो रेमेडी मैं आपको बताने जा रही हूँ उसके लिए आपको चाहिए शहद और दालचीनी पाउडर। दो चम्मच शहद में आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर एक थिक पेस्ट बना लीजिए। इसे आप अपने चेहरे पर 15 से 20 मिनट के लिए लगाइए, फिर गुनगुने पानी से चेहरा धो दीजिए। ये आपकी स्किन को इंस्टेंट ग्लो देगा और उसे सॉफ्ट भी बनाएगा। दोस्तों, टमाटर भी हमारी स्किन को नया ग्लो देने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। टमाटर का आप दो चम्मच रस निकाल लीजिए, इसमें एक चम्मच दही और एक चम्मच चंदन पाउडर मिलाकर गाढ़ा पेस्ट बना लीजिए और इसे अपने चेहरे पर लगाइए। 15 से 20 मिनट के बाद आप अपने चेहरे को धो दीजिए। इसे आप हफ्ते में दो बार यूज़ कीजिए, बहुत फ़ायदा होगा। नेक्स्ट is banana pack. एक केला लीजिए, उसे अच्छे से मैश कर लीजिए। अब इसमें एक चम्मच शहद मिला लीजिए और इस केले और शहद के पेस्ट को 20 मिनट के लिए अपने चेहरे पर लगाइए और फिर ठंडे पानी से चेहरा धो दीजिए। इसे भी आप हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। आपकी स्किन में एक नया ग्लो और नया निखार आ जाएगा। इसके अलावा हेल्दी डाइट लीजिए, छः से आठ घंटे की नींद आप ज़रूर लीजिए और पानी ज़्यादा पीजिए। तो ये थे Glowing Skin पाने के कुछ आसान से घरेलू उपाय। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए stay healthy, always be happy and take good care of yourself. Thank you for watching my video. Bye.